Hello friends, welcome to study with smartness. I hope कि आप जहां भी होंगे स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दोस्तों, इसी आशा के साथ चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं महापुरुषों के बचपन से संबंधित IMPORTANT QUESTIONS। दोस्तों, बहुत सारे एग्जाम्स में महापुरुषों के childhood name पूछे गए हैं, ठीक है। तो आपको दोस्तों सभी questions को ध्यान से देखना, क्योंकि सभी questions इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम्स के लिए। और दोस्तों आपको पूरा वीडियो लास्ट तक देखना है, जिससे कि आपको सभी questions इसी वीडियो में याद हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आपको आने वाले वीडियोस की जो अपडेट्स है टाइम पर मिलती रहेगी, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपका जो पहला क्वेश्चन है, स्वामी रामतीर्थ के बचपन का क्या नाम था? स्वामी रामतीर्थ के बचपन का क्या नाम था? तो ऑप्शन है तीर्थराम, नरेंद्र, वर्धमान, शंकर। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, स्वामी रामतीर्थ के बचपन का नाम तीर्थराम था। इनका जन्म 22 अक्टूबर 1873 को गुजरांवाला जिला पाकिस्तान में हुआ था। दोस्तों इनकी जो मृत्यु हुई थी 17 अक्टूबर 1906 को टिहरी उत्तराखंड में हुई थी और यह एक वेदांत दर्शन के अनुयायी थे। दोस्तों प्रारंभ में स्वामी रामतीर्थ गणित के प्रोफेसर हुआ करते थे, लेकिन जब इन्होंने स्वामी विवेकानंद जी के भाषण को सुना था और उससे ये बहुत ही ज़्यादा इंस्पायर हुए थे, तब इन्होंने गणित के प्रोफेसर से होना से अच्छा स्वामी बनने का निर्णय लिया था, ठीक है। तो दोस्तों यह प्रोफेसर रामतीर्थ से स्वामी रामतीर्थ बन गए थे। तो इनका नाम याद रखना आपको, तीर्थराम था इनके बचपन का नाम। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है कि स्वामी विवेकानंद जी के बचपन का क्या नाम था? स्वामी विवेकानंद जी के बचपन का क्या नाम था? ऑप्शन है रामानुज, नरेंद्र, मोहन, सिद्धार्थ। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है दोस्तों, नरेंद्र। स्वामी विवेकानंद जी के बचपन का नाम नरेंद्र था और इनका जन्म 12 जनवरी अठारह को कोलकाता में हुआ था और इनकी जो मृत्यु हुई थी 4 जुलाई 1902 ईस्वी में वेलूर मठ हावड़ा में हुई थी, हावड़ा कोलकाता में, ठीक है। दोस्तों इनसे एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि जो अमेरिका के शिकागो में विश्व धर्म सभा हुई थी उसमें भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया था और यह किस सन में हुआ था?
तो दोस्तों अठारह सौ तिरानवे में जो विश्व धर्म सभा हुई थी अमेरिका के शिकागो में, उसमें नेतृत्व किया था स्वामी विवेकानंद ने भारत का। ठीक है, और दोस्तों स्वामी विवेकानंद जी के गुरु का नाम रामकृष्ण परमहंस था और इन्हीं के नाम पर ही रामकृष्ण मिशन की शुरुआत स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा की गई थी। इनके बचपन का नाम याद रखना आपको नरेंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है, रामकृष्ण परमहंस के बचपन का क्या नाम था? रामकृष्ण परमहंस के बचपन का क्या नाम था? तो ऑप्शन है गदाधर, वर्धमान, रामचंद्र, वरुण। तो दोस्तों यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है option number A Gadadhar. Ramakrishna Paramhans के बचपन का नाम गदाधर था और दोस्तों इनका पूरा नाम गदाधर चट्टोपाध्याय था। ठीक है, और इनका जन्म 18 फरवरी 1836 को हुआ था और दोस्तों इनकी मृत्यु 16 अगस्त 1886 को कोलकाता में हुई थी। सबसे इम्पोर्टेंट बात है दोस्तों, रामकृष्ण परमहंस स्वामी विवेकानंद जी के गुरु थे, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट है, भगवान महावीर के बचपन का क्या नाम था? भगवान महावीर के बचपन का क्या नाम था? ऑप्शन है राजीव, सिद्धार्थ, वर्धमान, भाग्यवान। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है भगवान महावीर के बचपन का नाम ऑप्शन नंबर सी है दोस्तों, वर्धमान। भगवान महावीर के जो जन्म हुआ था वह दोस्तों वैशाली कुंडल ग्राम में हुआ था। कुंडल ग्राम वैशाली में महावीर का जन्म हुआ था और इनकी मृत्यु दोस्तों पावापुरी बिहार में हुई थी। दोनों ही इम्पोर्टेंट हैं, आपसे कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं। ठीक है, भगवान महावीर स्वामी जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकर थे, इम्पोर्टेंट है। और दोस्तों जो जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर थे उनका नाम था पार्श्वनाथ और जो पहले तीर्थंकर थे उनका नाम है दोस्तों ऋषभदेव। ठीक है दोस्तों, यह तीनों ही नाम इम्पोर्टेंट हैं। एक तो पहला पूछा जाता है ऋषभदेव के बारे में, तेईसवें पूछे जाते हैं पार्श्वनाथ और चौबीसवें हैं आपके महावीर स्वामी। ठीक है, और इन्हीं के बचपन का नाम था वर्धमान। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है, स्वामी दयानंद सरस्वती के बचपन का क्या नाम था? स्वामी दयानंद सरस्वती के बचपन का क्या नाम था? ऑप्शन है मूल शंकर, मनु, मार्गरेट, लक्ष्मण। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर दोस्तों, स्वामी दयानंद सरस्वती जी का बचपन का नाम ऑप्शन नंबर ए मूल शंकर था, मूल शंकर। और इनका जन्म दोस्तों 12 फरवरी 1824 को टंकारा में हुआ था और इनकी मृत्यु 30 अक्टूबर अठारह सौ तिरासी को अजमेर में हो गई थी। ठीक है, अठारह सौ तिरासी अजमेर में इनकी मृत्यु हुई थी। दोस्तों 1875 में इन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी। इम्पॉर्टेंट है, 1875 में इन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी और 1875 में ही इन्होंने सत्यार्थ प्रकाश नामक पुस्तक भी लिखी थी, जो कि बहुत बार एग्जाम में पूछी गई है। तो आपको दोनों ही नाम याद रखने हैं, आर्य समाज और सत्यार्थ प्रकाश। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है, रानी लक्ष्मीबाई के बचपन का क्या नाम था? रानी लक्ष्मीबाई के बचपन का क्या नाम था? ऑप्शन है मनु, मर्दानी, माया या फिर महादेवी। दोस्तों इसमें जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है, मनु। दोस्तों छबीली मनी मनु भी बोला जाता था और इनका नाम मणिकर्णिका भी था। दोस्तों इनका पूरा नाम मणिकर्णिका तांबे था। ठीक है, बचपन का नाम मणिकर्णिका तांबे था और इनको छबीली मनु के नाम से भी जाना जाता था। इनका जन्म 19 नवंबर 1828 को वाराणसी में हुआ था और दोस्तों इनकी मृत्यु 18 जून अठारह को ग्वालियर में हो गई थी। ठीक है, 1842 में दोस्तों लक्ष्मीबाई जी का जो विवाह गंधार राव, जो कि झांसी के राजा थे, गंगाधर राव के साथ हुआ था। दोस्तों अठारह सौ तिरपन में रानी लक्ष्मीबाई के पति गंगाधर राव की मृत्यु हो जाती है और दोस्तों इनके बाद ही जो झांसी का राजपाट है वह रानी लक्ष्मीबाई के हाथों में आ जाता था। दोस्तों इनकी जो एक सहायिका थी उनका नाम उनका नाम भी बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, उनका नाम झलकारी बाई था। ठीक है दोस्तों, इनके बारे में एक कथन है जो कि सर ह्यू रोज ने बोला था कि सभी से ज़्यादा बहादुर जो था कोई तो वह लक्ष्मीबाई थी। ठीक है, तो आपको याद रखना है लक्ष्मीबाई के बारे में और इनका ही बचपन का नाम मनु था। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है, लोकमान्य तिलक जी के बचपन का क्या नाम था? लोकमान्य तिलक जी के बचपन का क्या नाम था? ऑप्शन है केशव, रत्नाकर, रमाशंकर, रामबोला। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए है केशव। लोकमान्य तिलक जी के बचपन का नाम केशव गंगाधर तिलक था और इनको ही हम बाल गंगाधर तिलक के नाम से जानते हैं। ठीक है दोस्तों, इनका जन्म 23 जुलाई 1856 को चिखली नामक रत्नागिरी जिले में हुआ था। रत्नागिरी जिले के चिखली नामक ग्राम में हुआ था 23 जुलाई 1856 को। ठीक है दोस्तों, इनकी मृत्यु 1 अगस्त 1920 को मुंबई में हुई थी और लोकमान्य तिलक जी को ही भारतीय अशांति के जनक के रूप में भी जाना जाता है। दोस्तों इनका जो नाम था, दोस्तों इनका जो नारा था वह इम्पोर्टेंट है कि स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर ही रहूँगा। दोस्तों 1907 में जब कांग्रेस का विभाजन हुआ था गरम दल और नरम दल में, तो गरम दल के नेता थे लाल बाल पाल। उनमें ही जो लाल थे तो उनका नाम ही बाल गंगाधर तिलक था। ठीक है दोस्तों, लाल बाल पाल में जो तीन नाम हैं उनमें पहला नाम है लाला लाजपत राय, दूसरा नाम है बाल गंगाधर तिलक और तीसरा नाम है बिपिन चंद्र पाल। तो आपको तीनों ही नाम याद रखने हैं। ठीक है, तो दोस्तों इनमें जो नाम था लोकमान्य तिलक जी का और इनके बचपन का नाम क्या है? केशव गंगाधर तिलक। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है कि महात्मा गांधी के बचपन का क्या नाम था? दोस्तों यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। महात्मा गांधी के बचपन का क्या नाम था? ऑप्शन है मोहनदास, श्याम कुमार, रतनलाल, रामेश्वर। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए है, जो कि है मोहनदास। गांधी जी के बचपन का नाम जो पूरा नाम था वह था मोहनदास करमचंद गांधी। ठीक है, और इनका जन्म दोस्तों 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को पोरबंदर पोरबंदर नामक स्थान में हुआ था। दोस्तों 2 अक्टूबर को ही अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। महात्मा गांधी की जो मृत्यु हुई थी दोस्तों 30 जनवरी 1948 को नई दिल्ली में हुई थी और इनकी हत्या नाथूराम गोडसे के द्वारा की गई थी। ठीक है दोस्तों, महात्मा गांधी जी को सुभाष चंद्र बोस ने ही सर्वप्रथम राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया था। और दोस्तों महात्मा गांधी जी को महात्मा की उपाधि रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा दी गई थी। तो आपको इनके संबंध में इतने सारे क्वेश्चंस याद रखने हैं। दोस्तों इनके बचपन का नाम क्या था? मोहनदास करमचंद गांधी। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है तानसेन जी के बचपन का क्या नाम था? दोस्तों तानसेन जी के बचपन का क्या नाम था? ऑप्शन है रामतनु, रामचंद्र, रत्नाकर, राजाराम। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए है रामतनु। तानसेन जी के जो बचपन का नाम था रामतनु पांडे था। दोस्तों यह अकबर के दरबार के नौ रत्नों में से एक थे। इनका जन्म ग्वालियर में 1506 ईस्वी में हुआ था और इनकी मृत्यु 26 अप्रैल 1586 को आगरा शहर में हुई थी। ठीक है दोस्तों, इनका जो मकबरा है मोहम्मद गौस के मकबरे के समीप ग्वालियर में स्थित है। दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट है कि तानसेन नगरी के नाम से किस शहर को जाना जाता है, तो वह ग्वालियर को जाना जाता है, तानसेन की नगरी। ठीक है दोस्तों, तानसेन जी के बचपन का नाम क्या था? रामतनु पांडे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
नेक्स्ट है कि तात्या टोपे के बचपन का क्या नाम था? तात्या टोपे के बचपन का क्या नाम था? ऑप्शन है रामचंद्र राव, राजा राम, केशव चंद्र, लक्ष्मी नारायण। तो दोस्तों यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है तात्या टोपे के बचपन का नाम option number A Ramchandra Rao था। ठीक है दोस्तों, तात्या टोपे को महाराष्ट्र का बाघ के नाम से भी जाना जाता है, महाराष्ट्र का बाघ। तात्या टोपे जी का जो जन्म हुआ था 16 फरवरी 1814 को एवला नामक स्थान पे हुआ था, एवला। और दोस्तों इनकी जो मृत्यु हुई थी 18 अप्रैल को शिवपुरी में हुई थी, शिवपुरी में। दोस्तों अठारह की क्रांति में तात्या टोपे ने कानपुर की सुरक्षा का नेतृत्व किया था। दोस्तों कैंपबेल व जनरल हैवलॉक ने तात्या टोपे से युद्ध किया और इनमें तात्या टोपे की पराजित हो गई थी और इसके बाद दोस्तों इन्होंने कानपुर को छोड़ दिया था। लेकिन आपको इनका नाम याद रखना है कि तात्या टोपे के बचपन का क्या नाम था, रामचंद्र राव। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आप।